हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हैं अपनी सीटेट के लिए साइंस सेकंड पेपर की क्लास। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है, बैकलाइट का उपयोग बिजली के उपकरण बनाने में किया जाता है क्योंकि यह एक क्या होता है, थर्मोप्लास्टिक होता है, ऊष्मा का सुचालक होता है, बिजली का सुचालक होता है या फिर बिजली का अच्छा इंसुलेटर होता है। तो क्वेश्चन नंबर वन का सभी लोग आंसर करेंगे कि बैकलाइट का उपयोग बिजली के उपकरण बनाने में क्यों किया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, इसका उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि यह बिजली का एक अच्छा इंसुलेटर होता है। क्यों करते हैं इसका उपयोग? क्योंकि यह बिजली बिजली का एक अच्छा इंसुलेटर होता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन पर चलने से पहले एक बार जितने भी लोग हमारे साथ में हैं इस समय क्लास को शेयर कर दीजिए सभी के पास में, और जो लोग बाद में वीडियो को देख रहे हैं या फिर देखेंगे उनसे भी यही कहना है कि वीडियो देखने के बाद में अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो अपने साथी मित्रों के पास में ज़रूर इसको शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, गति के निम्नलिखित में से किसमें तय की गई दूरी और विस्थापन के परिणाम बराबर हैं? तो आपको बताना है कि गति के निम्नलिखित में से किसमें तय की गई दूरी और विस्थापन के परिणाम बराबर हैं। पहला ऑप्शन है सीधी सड़क पर चलती कार, दूसरा है गोलाकार रास्ते में चलती कार, तीसरा ऑप्शन है एक दोलक का इधर उधर दोलन करना, और चौथा ऑप्शन है पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो आपको बताना है क्वेश्चन नंबर दो का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे के सारे question CTET previous year question पर आधारित हैं। तो आंसर कीजिए एक बार आप लोग, इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो का हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सीधी सड़क पर चलती कार। क्या है ये? सीधी सड़क पर चलती कार, इसका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। यही तय की गई दूरी और विस्थापन के परिणाम के बराबर है कि सीधी सड़क पर चलती हुई कार। आप अगला क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों में अधिक मात्रा में नमक और चीनी डालकर उन्हें लंबे समय तक परिरक्षित किया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि अधिक नमक और चीनी, पहला ऑप्शन है सूक्ष्मजीवी कोशिकाओं का द्रव्य कुंचन करते हैं, दूसरा है के कारण सूक्ष्मजीवी कोशिकाएं फट जाती हैं, तीसरा है के कारण सूक्ष्मजीवी कोशिकाओं का आकार बदल जाता है, चौथा ऑप्शन है खाद्य पदार्थों से पानी निकाल देते हैं। तो आपको बताना है कि खाद्य पदार्थों में अधिक मात्रा में नमक और चीनी डालकर इन्हें लंबे समय तक परिरक्षित क्यों किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। तो इसका जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या जाएगा? सूक्ष्मजीवी कोशिकाओं का द्रव्य कुंचन करते हैं। ये क्या करते हैं? जो सूक्ष्मजीवी कोशिकाएं होती हैं इनका द्रव्य कुंचन कर देते हैं, इसीलिए खाद्य पदार्थों को अधिक समय तक रखने के लिए हम उसमें नमक और चीनी डालकर उन्हें रख देते हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, मूल गोप नहीं पाया जाता। आपको बताना है कि मूल गोप किसमें नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर करेंगे सभी लोग एक बार।
मूल गोप नहीं पाया जाता है, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, जलीय पौधों में मूल गोप नहीं पाया जाता है। किसमें नहीं पाया जाता है? जलीय पौधों में। सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं प्रीवियस ईयर सीटेट पे आधारित हैं। 2011 से जितने भी क्वेश्चन आए सभी आपको इस सीरीज में करवा दिए जाएंगे। तो देखते रहिए आप हमारे साथ ये सीरीज लगातार एक एक दिन छोड़ के आपको मिलती है Science की क्लास, एक दिन मिलती है आपको सामाजिक विज्ञान की क्लास। तो इस प्रकार से एक दिन छोड़ छोड़ के आपको क्लासें मिल रही हैं। तो जो लोग नए जुड़ रहे हो चैनल पे वो लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए। अपनी सीटेट की कई सारी आपके लिए हमने क्लासें बना रखी है, आप जाइए, हिंदी की हो, ईवीएस की हो, सामाजिक विज्ञान की हो, Science की हो, मैथ्स पेडागोजी की हो, तो कई प्रकार के अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको करवाए गए हैं वहाँ पर। अपनी बेहतरीन तैयारी के लिए आप हमारी Playlist में जाइए और वहाँ से सभी क्लासों को देखिए और अपने मार्क्स को बढ़ा लीजिए वहाँ से जाकर के देते। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी सुनार बनकर घर घर जाता है। एक आदमी सुनार बनकर के घर घर जाता है, वह पुराने सोने के गहनों पर चमक वापस लाने का वादा करता है। एक महिला उसे सोने की चूड़ियाँ देती है जिसे वह एक विशेष घोल में डुबोता है। चूड़ियाँ चमक जाती हैं लेकिन उसका भार काफ़ी कम हो जाता है। इस धोखेबाज द्वारा उपयोग किया जाने वाला घोल हो सकता है। आपको बताना है कि किस घोल में उसने उसकी सोने की चूड़ियों को डुबाया कि जिससे उन चूड़ियों का भार कम हो गया लेकिन उनमें चमक आ गई। तो सभी लोग इसका एक बार आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या हो जाएगा? A mixture of conc H C L and conc H N O three. Option number three इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसको इसको एक्वा रोजियम भी बोलते हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, जब लोहे के कील को कॉपर सल्फेट के घोल में डुबोया जाता है तो कॉपर सल्फेट के घोल का रंग फीका पड़ जाता है और लोहे की कील के ऊपर एक भूरी परत जम जाती है। यह क्यों होता है आपको बताना है। संयोजन प्रतिक्रिया है, विघटन प्रतिक्रिया है, या फिर द्रव्य विस्थापन अपक्रिया है, या फिर विस्थापन और रेडॉक्स अपक्रियाओं का उदाहरण है। तो बताइए ऐसा क्यों होता है। सभी लोग इसका आंसर करें क्वेश्चन नंबर छः का एक बार। क्वेश्चन नंबर छः का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, विस्थापन और रिडॉक्स अपक्रियाओं का उदाहरण एक ऐसा ही है। विस्थापन और रिडॉक्स अपक्रियाओं के कारण जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट में डुबाया जाता है तो कॉपर सल्फेट के घोल का रंग फीका पड़ जाता है। यानी ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फिटकरी को घाव में लगाने से रक्तस्राव बंद हो जाता है क्योंकि? पहला ऑप्शन है फिटकरी का टुकड़ा घाव को ढक देता है, दूसरा है फिटकरी रक्तस्राव को जमा देती है और थक्का बना देती है, तीसरा है फिटकरी घाव के पास के तापमान को कम कर देती है, चौथा है फिटकरी एक पूर्तिरोधी है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर सात का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी लोग इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर सात का बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। फिटकरी को घाव में लगाने से रक्तस्राव बंद हो जाता है, क्योंकि फिटकरी रक्त को जमा देती है। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा। जमाने के बाद में उसका थक्का बना देती है। ऑप्शन नंबर दो इसका बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन नंबर दो आप लोग इसको याद रखना। आगे देखते हैं, घरों में रोशनी के स्रोत के रूप में एलईडी और सीएफएल का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है आपको बताना है। पहला कथन है सीएफएल बेहतर है क्योंकि एलईडी में जहरीली सामग्री होती है। दूसरा है एलईडी बेहतर है क्योंकि सीएफएल में विषाक्त पदार्थ होते हैं। तीसरा है दोनों समान रूप से अच्छे होते हैं। चौथा है दोनों में से कोई भी अच्छा नहीं क्योंकि दोनों में विषाक्त पदार्थ होते हैं। तो इसका आंसर कीजिए सभी लोग। क्वेश्चन नंबर आठ का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर आठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। क्या हो जाएगा? एलईडी बेहतर होती है क्योंकि सीएफएल में विषाक्त पदार्थ होते हैं, यानी इसका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, पानी के अंदर वायु का बुलबुला डॉट डॉट की तरह कार्य करता है। क्या वह अवतल लेंस की तरह कार्य करता है, उत्तल लेंस या फिर प्लेनो उत्तल लेंस या फिर अवतल दर्पण की तरह कार्य करता है, व्यवहार करता है? तो बताइए, पानी के अंदर वायु का बुलबुला डॉट डॉट की तरह कार्य करता है। इसका आंसर दीजिए एक बार सभी लोग। क्वेश्चन नंबर नौ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्या हो जाएगा? पानी के अंदर वायु का बुलबुला अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। किसकी तरह कार्य करता है? अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। पानी के अंदर वायु का बुलबुला, यहाँ पर अवतल लेंस भर दिया जाएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, एक पाँच ग्राम भार वाले पंख और एक दस ग्राम भार वाली कील को कील दोनों में समान गतिज ऊर्जा है। दोनों वस्तुओं के संवेग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। इनमें से कौन सा कथन सही हो जाएगा? पहला ऑप्शन देखते हैं, हल्की वस्तु में अधिक संवेग होता है। दूसरा है भारी वस्तु में अधिक संवेग होता है। तीसरा ऑप्शन है दोनों वस्तुओं में बराबर संवेग होता है। चौथा ऑप्शन है दो वस्तुओं के संवेग की तुलना करना संभव नहीं है। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर दस का सभी लोग आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर दस का जो लोग ऑप्शन नंबर दो सेलेक्ट किए उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारी वस्तु में अधिक संवेग होता है, ऑप्शन नंबर दो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, यदि किसी तरल पर दाब बढ़ता है तो इसका क्वथनांक क्या हो जाएगा? आपको बताना है, यदि किसी तरल या द्रव्य पर दाब बढ़ता है तो उसका क्वथनांक क्या हो जाएगा? घटता है, बढ़ता है, नहीं बदलता है, फिर पहले घटता है और फिर बढ़ता है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का क्या हो जाएगा? सभी लोग आंसर करेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन CTET second paper के लिए Science के लिए कराए जा रहे हैं और सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर आधारित हैं। तो बताइए इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो क्या हो जाएगा? यदि किसी तरल पर दाब बढ़ाया जाता है तो उसका क्वथनांक क्या होता है? बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है इसका। आगे देख, अधातु ऑक्साइड है आपको बताना है इनमें से अधातु ऑक्साइड कौन सी है? पहला है प्रकृति में अम्लीय होते हैं। अधातु ऑक्साइड क्या है? पहला है प्रकृति में अम्लीय होते हैं, दूसरा है प्रकृति में क्षारीय होते हैं, तीसरा है प्रकृति में उभयधर्मी होते हैं, चौथा ऑप्शन है लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं। तो बताइए अधातु ऑक्साइड इनमें से कैसे होते हैं? क्वेश्चन नंबर तेरह का सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। तो इसका जाएगा ऑप्शन नंबर वन, क्या होते हैं? प्रकृति में अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं? प्रकृति में अम्लीय होते हैं अधातु ऑक्साइड। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, भोजन के डिब्बे की आंतरिक सतह को टिन के साथ लेपित किया जाता है, ना कि जस्ता के साथ, क्योंकि ऑप्शन देखते हैं, जस्ता टिन से महँगा होता है, जस्ता टिन से अधिक क्रियाशील होता है, जस्ते का गलनांक टिन से अधिक होता है, या फिर जस्ता टिन से कम क्रियाशील होता है। तो आपको बताना है कि भोजन के डिब्बे की आंतरिक सतहों को टीन के साथ लेपित किया जाता है, ना कि जस्ते के साथ, ऐसा क्यों किया जाता है? तो इसका सभी लोग आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर चौदह का। जितने भी लोग नए जुड़ रहे हैं हमारे साथ में, हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए अपनी बेहतरीन सीटेट की तैयारी के लिए। आप हमारे Playlist में जाइए और देखिए आपके सीटेट के लिए कितनी सारी क्लासें हम आपको करवा चुके हैं और सभी क्लासों में महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाए गए हैं आपको। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? जस्ता टिन से अधिक क्रियाशील होता है। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सल्फ्यूरिक अम्ल को तन बनाने के लिए अम्ल को पानी में डालने की सलाह दी जाती है क्योंकि, आपको बताना है कि सल्फ्यूरिक अम्ल को तन बनाने के लिए अम्ल को पानी में डालने की सलाह दी जाती है, क्यों दी जाती है आपको ये बताना है। पहला ऑप्शन है अम्ल का पानी की ओर गहरा आकर्षण है, दूसरा है अम्ल कांच के बर्तन को तोड़ सकता है, तीसरा ऑप्शन है अम्ल को तन बनाने की प्रक्रिया अत्यधिक ऊष्मा क्षेपी है, चौथा ऑप्शन है अम्ल को तन बनाने की प्रक्रिया अत्यधिक ऊष्मा शोषी है। तो बताइए कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। अम्ल को तन बनाने की प्रक्रिया अत्यधिक ऊष्मा क्षेपी है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का अंगूठा बाकी उंगलियों की अपेक्षा अधिक स्वतंत्र से गति करता है क्योंकि उसमें उपस्थित होती है। आपको बताना है ऐसा क्यों होता है कि मनुष्य का अंगूठा बाकी उंगलियों से अधिक अपेक्षा स्वतंत्र रहता है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है। क्या उपस्थित होता है? तो इसका आंसर कीजिए एक बार सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सोलह का, क्वेश्चन नंबर सोलह का जिन्होंने ऑप्शन नंबर फोर सेलेक्ट किया बिल्कुल सही है। उसमें उपस्थित होती है सैंडल संधि। कौन सी होती है? सैडल संधि जो होती है वो अंगूठे में उपस्थित होती है। अगला अगला क्वेश्चन है हार्मोन एड्रेनलाइन। पहला ऑप्शन है रक्त में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। दूसरा है शरीर को तनाव के स्तर को समायोजित करने में मदद करता है जब कोई बहुत क्रोधित या चिंतित होता है। तीसरा ऑप्शन है लंबाई को नियंत्रित करने में सहायता करता है। चौथा है शरीर शरीर विद्युत अपघट्यों के संतुलन पर नियंत्रण रखने में मदद करता है। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। हार्मोन एड्रेनलाइन के बारे में बताना है आपको। ऑप्शन नंबर सेकंड सेलेक्ट किया है, बिल्कुल सही है। वो शरीर को तनाव के स्तर को समायोजित करने में मदद करता है जब कोई बहुत क्रोधित या चिंतित होता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है ग्रीन हाउस प्रभाव जो वायुमंडलीय तापमान में वृद्धि का कारण बन रहा है मुख्यतः के कारण होता है। तो आपको बताना है किसके कारण होता है ग्रीन हाउस प्रभाव।
ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर सल्फर के कारण होता है। तो एक बार इसका आंसर कीजिए सभी लोग क्वेश्चन नंबर अठारह का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? ग्रीन हाउस प्रभाव जो वायुमंडलीय तापमान में वृद्धि का कारण बन रहा है उसका मुख्यतः वो carbon dioxide, option number three इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। हरे पौधे दिन के समय वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के बजाय ऑक्सीजन छोड़ते हैं। पहला ऑप्शन है हरे पौधे रात के समय में श्वसन नहीं करते हैं। दूसरा है हरे पौधे केवल रात के समय में ही श्वसन करते हैं। तीसरा है हरे पौधे दिन के समय में श्वसन करते हैं लेकिन रात के समय में प्रकाश संश्लेषण में शामिल होते हैं। चौथा ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण की दर दिन के समय श्वसन की दर से अधिक होती है। तो बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उन्नीस का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सभी लोग आंसर करेंगे एक बार, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। जो साथी लोग बाद में क्लास देख रहे हैं वो क्लास देखने के बाद में अगर क्लास अच्छी लगे तो अपने साथी मित्र के पास में शेयर जरूर कीजिएगा क्लास को। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, प्रकाश संश्लेषण की दर दिन के समय श्वसन की दर से अधिक होती है। आगे चलते हैं। पौधों की चालनी नालिका कोशिकाओं और स्तनधारियों की लाल रक्त कोशिकाओं की संरचना में एक विशेष समानता। पहला ऑप्शन है केंद्रक की अनुपस्थिति, दूसरा है हरित लवक की अनुपस्थिति, तीसरा है कोशिका भित्ति की अनुपस्थिति और चौथा है हीमोग्लोबिन की अनुपस्थिति। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बीस का। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जिन्होंने सेलेक्ट किया है ऑप्शन नंबर वन, उनका हो जाएगा बिल्कुल सही। केंद्रक की अनुपस्थिति इसका बिल्कुल सही आंसर है। क्या है? केंद्रक की अनुपस्थिति। अगला क्वेश्चन है प्रतिजैविक किसके उपचार में प्रभावी हैं? ये अगली ये बीस क्वेश्चन आपके खत्म हो चुके जो 2011 में पूछे गए थे। अब इसके आगे के क्वेश्चन है ये दस क्वेश्चन 2012 के। तो बताइए प्रतिजैविक किसके उपचार में प्रभावी हैं? सभी लोग आंसर करेंगे इसका। प्रतिजैविक किसके उपचार में प्रभावी होते हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्या हो जाएगा? हैजा। हैजा के उपचार में प्रतिजैविक सह प्रभावी होते हैं। आगे देखते हैं। एक प्रयोगशाला तापमापी पचपन डिग्री सेंटीग्रेड और छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड के बीच पांच छोटे विभाजन प्रदर्शित करता है। इसका तात्पर्य है कि तापमापी किस उचित रूप में पढ़ा जा सकता है। तो आपको बताना है कि एक प्रयोगशाला तापमापी पचपन डिग्री सेंटीग्रेड और छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड के बीच पांच छोटे विभाजन प्रदर्शित कर रहा है। इसका तात्पर्य क्या है कि तापमापी किस उचित रूप में पढ़ा जा सकता है। चारों ऑप्शन देखिए और बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ये 2012 में आपका पूछा जा चुका है प्रश्न। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? 55.5 डिग्री सेंटीग्रेड, इस रूप में इसको पढ़ा जा सकता है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस समूह को राइजोबियम के साथ सही ढंग से पहचाना जा सकता है? निम्नलिखित में से किस समूह राइजोबियम के साथ सही ढंग से पहचाना जा सकता है? पहला है लेग्यूमिनस पौधे सहजीवी तने की ग्रंथि, दूसरा है जड़ों की ग्रंथियाँ, घटपर्णी नाइट्रोजन की कमी वाली मिट्टी, तीसरा है नाइट्रोजन स्थिरीकरण, जड़ों की ग्रंथियाँ, फलीदार पौधे, और चौथा है फलीदार पादपों की जड़ें, परजीवी, घुलनशील नाइट्रोजन यौगिक। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? तो इसका हो जाएगा option number three, nitrogen nitrogen स्थिरीकरण, जड़ों की ग्रंथियाँ और फलीदार पौधे, ये बिल्कुल सही आंसर है। इसको याद रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब कार्बन डाइऑक्साइड ताज़े चूने के पानी के विलयन में से गुजरती है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। चूने के पानी का दूधियापन किसके कारण दिखाई देता है? आपको ये बताना है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड ताज़े चूने के पानी के विलयन में से गुजरती है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। चूने के पानी का दूधियापन किसके कारण दिखाई देता है? तो इसका आंसर कीजिए एक बार सभी लोग। एक बार जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक कर लेंगे। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अविलयशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण क्या हो जाता है? चूने का पानी दूधिया हो जाता है, दूधिया दिखाई देता है हमको, इसीलिए। आगे देखते हैं। आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पेट बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है। पेट का प्रकार सुपरिचित है। क्वेश्चन नंबर छः का सभी लोग आंसर करेंगे। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या हो जाएगा? पॉलिएस्टर। क्या हो जाएगा? पॉलिएस्टर जो है ये बिल्कुल सही आंसर है। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सीएनजी या एलपीजी का पूर्ण दहन होता है तब उत्पाद बनते हैं। तो बताइए सीएनजी या एलपीजी का जब पूर्ण दहन होता है तो कौन से उत्पाद बनते हैं उसमें से? क्वेश्चन नंबर सात का आंसर करेंगे सभी लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, क्या बनता है? सी ओ टू और एच टू ओ। जब उसका पूर्ण दहन हो जाएगा तो बनेगा सी ओ टू और एच टू ओ। आगे देखते हैं। जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक के उत्पादित ऊष्मा की मात्रा इसके डॉट डॉट पर निर्भर करती है। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? पहला ऑप्शन है केवल पदार्थ की लंबाई, दूसरा है केवल लंबाई और मोटाई, तीसरा है केवल पदार्थ की मोटाई, चौथा है पदार्थ लंबाई और मोटाई। तो आपको बताना है जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक के उत्पादित ऊष्मा की मात्रा, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें? सभी लोग आंसर कीजिए एक बार। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, पदार्थ लंबाई और मोटाई पर निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हो जाएगा, पदार्थ लंबाई और मोटाई पर निर्भर करती है। आगे देखते हैं। मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए डॉट डॉट खनिजों की पर्याप्त मात्रा में आवश्यकता होती है। तो मांसपेशियां हमारी सुचारू रूप से काम करते रहें तो इसके लिए हमें किन खनिजों की आवश्यकता होती है आपको बताना है। पहला है लोहा और कैल्शियम, दूसरा है सोडियम व पोटेशियम, तीसरा है आयोडीन व फ्लोरीन और चौथा है लोह व आयोडीन। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा?
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, सोडियम और पोटेशियम। यहाँ पर लोह और कैल्शियम भी कई लोगों ने सेलेक्ट किया होगा, और लेकिन हम यहाँ पर सोडियम और पोटेशियम ही सेलेक्ट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सोडियम और पोटेशियम इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीव है, आपको बताना है कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीव कौन सा है। तो सभी लोग इसका आंसर करेंगे। आज का अंतिम क्वेश्चन है, आज आपको हमने तीस क्वेश्चन करवा दिए हैं। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने क्वेश्चन सही निकले तीस में से। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा टू। कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीव है जीवाणु। कौन है? जीवाणु जो है कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जीव है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जितने साथी लोग हमारे साथ में नए जुड़े हैं वो चैनल को Subscribe कर लेंगे, और अगर आपको हमारे सभी क्लासों की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया होगा। और अगर आपको वहाँ पे लिंक नहीं मिला है तो आप Telegram पे सर्च कर सकते हैं CDP QUEEN HIMANSHI MAM के नाम से। फिलहाल अभी के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाय बाय।